Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा Differentiation, Dedifferentiation और Redifferentiation 15.2 पढ़ेंगे आज हम। बाकी सभी इससे पहले की वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। NEET के अपडेट्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में प्रेजेंट है। सेल्स जो कि हमें डिराइव होते हैं रूट अपाइकल या शूट अपाइकल मेरिस्टम से, यानी कि उन सेल से जो लगातार डिवाइड कर सकते हैं, या कैम्बियम से, जो सेल्स इन सबसे में डिवाइड मिलते हैं वो बाद में डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर फंक्शन अडॉप्ट कर लेते हैं। ये जो मैचुरेशन है इसको Differentiation कहा जाता है। Differentiation के दौरान सेल जो होता है वो कुछ चेंजेस करता है अपने अंदर, उनकी अपनी सेल वॉल में और प्रोटोप्लाज्म दोनों में। उसके अंदर जब वो मैच्योर या स्पेसिफिक होता है किसी फंक्शन के लिए तो कुछ बदलाव देखे जाते हैं। जैसे ट्रैकरी एलिमेंट अगर हमें जाइलम का बनाना हो तो सेल अपना प्रोटोप्लाज्म लूज कर देगा, वो डेड हो जाएगा। साथ ही में strong elastic lignocellulosic secondary walls form हो जाएंगे ट्रैक्टल एलिमेंट बनाने के लिए जाइलम के अंदर। इस तरीके की चीज़ें होंगी। लिग्नोसेलुलोजिक वॉल से क्या फ़ायदा होता है, लॉन्ग डिस्टेंस तक वाटर ट्रैवल कर सकता है। ठीक है, various anatomical features with the function. तो जैसे tracheal element, xylem, xylem fibre, phloem, इन सब के फंक्शंस आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं कि कौन वाटर ट्रांसपोर्ट में, कौन फूड ट्रांसपोर्ट में काम आता है। जो सेल्स एक बार मैच्योर हो गए हैं, जो डिफरेंशिएटेड सेल्स हैं, वो अपनी कैपेसिटी टू डिवाइड लूज कर देते हैं। लेकिन कभी-कभी इस तरीके के सेल्स अंडर सर्टेन कंडीशंस दोबारा से डिवीजन की एबिलिटी ला सकते हैं, जिसको Dedifferentiation कहा जाता है। जैसे इंटरफेसिकुलर और कॉर्क कैम्बियम का फॉर्मेशन होना। From fully differentiated parenchymal cells ये चीज़ें बनती हैं, इसे Dedifferentiation कहते हैं। ये सेल्स जो बनते हैं Dedifferentiation से, जैसे इंटरफेसिकुलर या कॉर्क कैम्बियम, ये फिर से डिवाइड कर कर ऐसे ही सेल बनाते हैं जो आगे जाके डिवाइड नहीं कर सकते। इस प्रॉपर्टी को कहते हैं Redifferentiation. List some of the tissues in woody dicot that are product of Dedifferentiation. तो secondary cortex, secondary xylem, secondary phloem, ये सब इसी के प्रोडक्ट्स होते हैं, right. How would you describe a tumour? तो ट्यूमर भी एक डिफरेंशिएट, Dedifferentiation का ही एग्जाम्पल है कि दोबारा से डिवाइड करने लग जाते हैं specific cells. What would you call the parenchyma cells that are made to divide under control condition? तो Dedifferentiation ही हम इसको भी कहेंगे, जो ये वाला क्वेश्चन है हमारा। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि प्लांट की ग्रोथ पता भी हो सकती है आगे जाके क्या होगी या नहीं भी, नहीं पता तो इनडिटर्मिनेट और पता है तो डेटर्मिनेट। ऐसे हम कह सकते हैं Differentiation भी हो सकता है कि डेटर्मिनेट हो और इनडिटर्मिनेट हो। फाइनल स्ट्रक्चर जो है वो लोकेशन ऑफ सेल से भी डिसाइड होता है। फॉर एग्जाम्पल, जो सेल रूट अपाइकल मेरिस्टम से दूर होंगे वो रूट कैप, कैप सेल्स बनाएंगे, जबकि जो पेरीफेरी पर जाएंगे वो एपिडर्मिस का स्ट्रक्चर फॉर्म करेंगे। कुछ और एग्जाम्पल्स क्या आप ऐड कर सकते हैं ओपन Differentiation के, correlating the position of a cell to its an organ. तो ये आप, मैं उम्मीद करूंगा कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे, नहीं तो मुझसे पूछ लेंगे। Thank you so much for watching, keep supporting us.